अरे भाई ये बॉली बुड है यह हर साल हजारा हिरो बनने का सपना लेकर आते हैं लेकिन असली हिरो वो है जो अपनी महनत की मशीन बन के बॉली बुड का बिदली का खंबा बन जाता है और एक ऐसा ही बंदे का नाम है राजकुमार राओ हेलो गाईज वेलकम बैक टो माई चैनल आज हम बात करेंगे राजकुमार राओ एक ऐसा एक्ट है जिसने बॉली बुड के रूल ही बदल दिये आईए करते हैं इसे हीरो आफ दि कॉमन मैन का सीन खोल बात है 31 अगस्ट 1984 की जब गुरगाओं के एक साधरन घर में जन्मा हरियाना का ये छोरा पिता जी कॉमन एमपलोई और माघर की मालकिन राजकुमार राओं में बच्पन से ही अलगी स्पाक था माने चाय का कप उठा कर भी एक्टिक करता था और उसके ख्वाब देखो ऐसे की हन्याना से हॉलिवुट की टिखी बुक करवा रखी हो तो पाउजी खाबो को जेब में रखकर पहुंच गए दिल्ली में नेशनल आफ ड्रामा में हाँ वहीं जहां टैलेंट को पॉलिशिंग मसीन में टाल कर इस इतनी ते ही ठोकर लगती है उतनी ही लंबी चलांग होती है और इसमें तो सोच रखा था कि बॉलिवुट में अपने नाम का जंड़ा गाल कर ही रहेगा फिर आया वो लाजवा पल जब राजकुमार ने शाहिद में ऐसा धमाका किया कि बॉलिवुट के बड़े बड़े ड राम चल पड़ा जैसे गरम तेल में पकोड़े तेरते हैं एक के बाद एक धमाकेदार बुवी न्यूटन इस्तरी और मज़ेदार कॉमेडी रेली की बरफी हर रोल ऐसा की बंदर कहें भाई राजू के अलावा कोई और करता दो ना पस्ता राजू ने सावित कर दिया कि ब कावरफल एक्टर बना चाहिए अब बॉलीवुट का मज़ा आदा रह जाएगा अगर लव स्टोरी ना हो तो भाई पत्र लेका के साथ राजकुमार राव की लव स्टोरी भी पूरी फिल्मी थी तेरा मेरा साथ रहे वाली कहानी यार के हर पड़ाव पर एक दूसरे के मान के तार्य तोड़ सकता है बॉलीवुड में हिरोज तो बहुत बने आएंगे जाएंगे पर असली हिरो वो है जो हर रोल में जान डाल दे और दित जीत लेता है तो यारो अगर तुम्हारे भी कुछ बड़े क्वाब हैं तो राजकुमार राव को याद रखो असली हिरो वही है जो ख्वाब देखता है और उन्हें सच करने का जज़वा रखता है जो अपनी मेहनत को अपनी ताकत बहा लेता है तो याद वीडियो तिल देन बाबाई